आप सबको मेरा नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर रस होरोइट्स है।
नमस्कार, मैं डॉक्टर मोनालिसा मुचातुटा हूँ।
बाल चिकित्सा कोविड लेक्चर श्रृंखला भाग दो में आपका स्वागत है। इस व्याख्यान में हम बात करना चाहेंगे बच्चों में मल्टी सिस्टम सूजन सिंड्रोम के बारे में, जिसे के नाम से जाना जाता है। हम आशा करते हैं कि इस व्याख्यान के अंत तक आप बच्चों में बहुव्यवस्थापरक सूजन सिंड्रोम निर्धारित कर सकेंगे, के खतरों के संकेत पहचान सकेंगे, बाल रोगियों में का रोग निदान कर सकेंगे और वाले रोगियों का उपचार कर सकेंगे।
कोविड 19 का परिणाम है। इन बच्चों को गंभीर दैहिक लक्षण हैं जिनके कारण अस्पताल में दाखिल होने की आवश्यकता है। वे आमतौर पर चकत्ते और बुखार के साथ गहन कोविड संक्रमण के लगभग दो से चार सप्ताह के बाद दिखते हैं।
वाले बच्चों की पहचान करने के लिए कोविड संक्रमण और या इसके अलावा संपर्क के इतिहास को जानने की कोशिश करें जब आप उन बच्चों का आकलन करते हैं जिन्हें गंभीर दैहिक लक्षण हैं। इसके अतिरिक्त यह बहुत आवश्यक है कि आप उन बच्चों के लिए बहुत संदिग्ध हों जो एक वर्ष से कम उम्र के हैं या जिन्हें दमा, मधुमेह, मोटापा या प्रतिरक्षादमन जैसी सहरुग्णता है। इसके बाद हम के रोग निदान के मानदंड की ओर जाएँगे। का निर्धारण कई विशिष्ट मानदंड से होता है। इसमें शामिल हैं 19 से कम उम्र के बच्चे और हाल ही में पाया गया कोविड संक्रमण या संभावित कोविड संक्रमण।
बिल्कुल ठीक, रस। इसके अतिरिक्त रोग निदान के लिए बच्चे को तीन दिन से ज़्यादा बुखार होने की और कई मल्टी सिस्टम असामान्यताएँ होना आवश्यक है, जैसे शारीरिक जांच से देखे गए चकत्ते या विशिष्ट लैब परिणाम, ताकि संपूर्ण रोग निदान हो सके। आइए अब जरा और विस्तार से इन मानदंड पर चर्चा करते हैं कि रोग निदान को थोड़ा और स्पष्ट और सरल करने के लिए हम यहाँ लिखे हुए मानदंड का उपयोग करेंगे। स्पष्टीकरण को आसान बनाने के लिए हम इस चर्चा को दो सेक्शन में बांटेंगे। पहले भाग में होने वाले सभी मानदंड होने चाहिए, साथ में दूसरे भाग के मानदंड में से दो या अधिक। आइए अब हम पहले देखे गए हु के मानदंड को क्रमिक रूप से देखें।
जिन मानदंड को मौजूद होना अनिवार्य है वे हैं 19 से कम उम्र और तीन दिन से ज़्यादा बुखार होना, वर्तमान या पहले हुए कोविड संक्रमण का सबूत, जिसका रोग निदान प्रतिजन जांच, सेरोलॉजी या पीसीआर या कोविड 19 सकारात्मक व्यक्ति के संपर्क में आने से हुआ था, सूजन के बढ़े हुए मार्कर जैसे सेड रेट, सीआरपी या प्रोकैल्सिटोनिन और इसके सिवाय संक्रमण के कोई भी जाहिर अनुजीव कारण जैसे कि जीवाणु सेप्सिस का न होना।
मानदंड के दूसरा भाग में पाँच में से दो अंग प्रणालियों में असामान्यताओं की आवश्यकता होती है। त्वचा परिणाम जैसे चकत्ते या मून, हाथ या पैर पर।
श्लेष्मत्वचीय सूजन के संकेत, यह सबसे आम परिणाम पाए गए हैं। रक्त संचार प्रकरण अस्थिरता जैसा कि देखा जाता है, अल्प रक्तचाप या आघात से कार्डियक डिस्फंक्शन जो एको परिणाम से देखा जाता है, या ट्रोपोनिन के बढ़े हुए या प्रोबीएनपीएस के बढ़े हुए स्तर, जो कोएगुलोपैथी के प्रयोगशाला के प्रमाण में होते हैं, जिसे बढ़े हुए पीटी या पीटीटी और रक्त जांच के मर में भी पाया जाता है और अंत में जठरांत्र दुष्क्रिया, जिसका प्रमाण दस्त, उबकाई और औद्रिक दर्द से मिलता है।
जब से रोग निदान हो जाता है तो रोगियों को अस्पताल में दाखिल करवाना चाहिए। याद रखें कि और कोविड एक दूसरे की ओर बच्चों में होने वाले अन्य साधारण संक्रमण की नकल कर सकते हैं। इसलिए आनुभविक रूप से उपचार करें यदि रोग निदान स्पष्ट नहीं है और सेप्सिस के संकेत हैं तो विस्तृत स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स देने पर अच्छी तरह से विचार करें।
दो खास औषधियां हैं जो के उपचार के लिए होती हैं, एव स्टेरॉइड और आईवीआईजी। दिए जाने वाले सबसे आम स्टेरॉइड है सॉल्यूमेड्रॉल, जिसकी मात्रा दो मिलीग्राम प्रति किग्रा है, लेकिन 30 मिलीग्राम प्रति किग्रा तक की मात्रा भी गंभीर मामलों में दी गई है। आईवीआईजी की मात्रा दो मिलीग्राम प्रति किग्रा होती है। कार्डियक डिस्फंक्शन से संबंधित हो सकता है, क्योंकि हमने बताया था मिलिरिनोन और नोरपीनेफ्रीन जैसे वैसोप्रेसर की ज़रूरत हो सकती है। एक विशिष्ट एजेंट का चुनाव उसकी उपलब्धि और अल्प रक्तचाप के स्तर और रोगी के कार्डियक डिस्फंक्शन के आधार पर किया जाना चाहिए।
रोगियों को हाइपरकोएगुलेबल होने का खतरा है और इसमें शिरा के थ्रोम्बोएम्बोलाई जैसी परिस्थितियां हो सकती हैं। इसलिए थक्कारोध जैसे कि कम मात्रा एस्पिरिन को जब उपलब्ध हो तब देना चाहिए। जैसा कि हम सब जानते हैं, अभी तक कोविड 19 का कोई भी इलाज नहीं है। उपचार का नैदानिक लक्ष्य रोगी की नैदानिक दशा के संबंध में है। हम आशा करते हैं कि इस व्याख्यान के बाद आपको के लिए ऊंचे स्तर का संदेह है। उन सब बच्चों में जो गंभीर दैहिक लक्षण प्रस्तुत करते हैं, खास तौर पर यदि वे कोविड के संपर्क में आए हैं या उनमें सहरुग्णता है।
हु का मानदंड के रोग निदान के लिए अच्छा मार्गदर्शक है, खास तौर पर जब बच्चे को तीन दिन से ज़्यादा बुखार हो, चकता और आघात हो और एक से अधिक परिणाम असामान्यताएं, क्योंकि इससे तुरंत अस्पताल में दाखिले में मदद मिलेगी और लक्षण के तहत उपचार की, ताकि कोविड के कारण अस्वस्थता और कोविड 19 के कारण बाल रोगी के निधन से बचाव हो सके।
अंत में, साधारण संक्रमणों का आनुभविक रूप से उपचार करें। के उपचार के साथ साथ यदि आप कोविड जांच नहीं कर पा रहे क्योंकि बच्चों में होने वाले अन्य गंभीर संक्रमणों की नकल कर सकता है। आपका बहुत धन्यवाद।